जय हिंद साथियों, Ks GK Study channel में आपका स्वागत है। तो आइए दोस्तों जल्दी से शुरू करें आज का वीडियो। आपका पहला प्रश्न है, नवीनतम जिला अनूपगढ़ किस जिले से अलग कर बनाया गया है? A Ganganagar, B Hanumangarh, C Churu, D Sikar. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गंगानगर। आपका अगला प्रश्न संख्या है दो। अनूपगढ़ किस नदी के किनारे बसा है? A Ghaggar, B Kantli, C Sabi, D Narmada. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए घग्गर। आपका अगला प्रश्न संख्या है तीन। निम्न में से कौन सी तहसील अनूपगढ़ में शामिल नहीं है? A Chhatargarh, B Rawla, C Raisinghnagar, D Sindhri. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी सिंधरी। आपका अगला प्रश्न संख्या है चार। पंचपदरा किस जिले में है? A Barmer, B Jalore, C Jodhpur, D Balotra. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बालोतरा। आपका अगला प्रश्न संख्या है पाँच। गणेश्वर सभ्यता किस जिले में स्थित है? A Neem ka Thana, B Sikar, C Kotputli, D Khairthal. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए नीम का थाना। आपका अगला प्रश्न संख्या है छह। चुरू किस संभाग में शामिल है? A Sikar, B Bikaner, C Pratapgarh, D Pali. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए सीकर। आपका अगला प्रश्न संख्या है सात। सबसे छोटा संभाग कौन सा है? A Pali, B Banswara, C Udaipur, D Sikar. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी बांसवाड़ा। आपका अगला प्रश्न संख्या है आठ। राजस्थान राज्य का सबसे छोटा जिला कौन सा है? A Alwar, B Dholpur, C Bharatpur, D Dudu. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी दूदू। आपका अगला प्रश्न संख्या है नौ। राजस्थान के कितने जिले पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करते हैं? ए चार जिले, बी छह जिले, सी आठ जिले, डी पाँच जिले। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी पाँच जिले। आपका अगला प्रश्न संख्या है दस। पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करने वाला नवीनतम जिला कौन सा है? A Ganganagar, B Anupgarh, C Sanchore, D Balotra. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी अनूपगढ़।
आपका अगला प्रश्न संख्या है ग्यारह। नवीनतम जिला कोटपुतली में तहसील व उपखंड कितने हैं? ए नौ सात, बी आठ सात, सी सात सात, डी नौ आठ। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी आठ सात। आपका अगला प्रश्न संख्या है बारह। केसरी सिंह बारहट का जन्म किस जिले में हुआ? A Devakheda Shahpura, B Devakheda Bhilwara, C Molyasi Sikar, D Samdari Balotra. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए देवखेड़ा शाहपुरा। आपका अगला प्रश्न संख्या है तेरह। विराटनगर किस जिले के अंतर्गत आता है? A Jaipur, B Kotputli, C Alwar, D Pratapgarh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कोटपुतली। आपका अगला प्रश्न संख्या है चौदह। इतिहास प्रसिद्ध सिवाना दुर्ग वर्तमान में किस जिले में है? A Barmer, B Sanchore, C Balotra, D Jalore. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बालोतरा। आपका अगला प्रश्न संख्या है पंद्रह। डीडवाना कुचामन जिले का स्थापना दिवस कब मनाया गया? ए 7 अगस्त 2023, बी 8 अगस्त 2019, सी 7 अगस्त 2003, डी 10 अगस्त 2000। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए 7 अगस्त 2023। आपका अगला प्रश्न संख्या है 16। जैन विश्व भारती संस्थान कहाँ पर है? A Ladnun Nagaur, B Ladnun Didwana, C Samdari Ajmer, D Sikar. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी लाडनू डीडवाना। आपका अगला प्रश्न संख्या है सत्रह। बाड़मेर जिले का पुनर्गठन करके कौन सा नया जिला बनाया गया है? A Anupgarh, B Balotra, C Kotputli, D Pratapgarh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी बालोतरा। आपका अगला प्रश्न संख्या है अठारह। नवगठित फलौदी जिले में कितनी तहसीलें शामिल की गई हैं? ए चार तहसीलें, बी पांच तहसीलें, सी छह तहसीलें, डी सात तहसीलें। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी छह तहसीलें। आपका अगला प्रश्न संख्या है उन्नीस। जोधपुर जिले का पुनर्गठन करके कितने जिले बनाए गए हैं? ए चार जिले, बी तीन जिले, सी दो जिले।
डी एक जिला। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी तीन जिले। आपका अगला प्रश्न संख्या है बीस। जयपुर जिले का पुनर्गठन करके कितने जिले बनाए गए हैं? ए चार जिले, बी तीन जिले, सी दो जिले, डी पाँच जिले। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए चार जिले।